तो आपको इनको करेक्ट करना था तो मैंने यहां पर डारेक्ट करके वो नेम लिख दिया था आपको पहले यह संटेज लिखना है उसके बाद आपको जो करेक्ट संटेंस वो राइड डाउन करना है तो आप अपनी फेर नोट्बूग में वैसे ही करना जैसे मैंने आपको वो लास्ट कोश्चन बताया बिटा तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इंपोर्टेंस ओफ एर में इसने एक पोएम राइड डाउन अपनी बिया एपनी यह लैफ के लिए अपनी जीविन के लिए है इजैसे हम मैंने ज़कता है ब्रेफिन सब मारा Poru questainch को सबसे किस चीज के लिए ताकि वह अपना खाना बना सके अपने सीट को ग्रोथ कर सके एयर एयर एवरिवेर कम फिल इन दा एट्मोसफेर एयर हर्जे के है बारा और एट्मोसफेर में से पहसुस करो तो एक चोटी सी पोय हम है आप इसे सिंप्ली लर्न कर सकते हो में टॉपिक आपक क्या करना है इंपोटेंस ओफ एर यानि कि हमारी एर होती है हमारी हो उसका इंपोटेंस क्या है उसकी ookणिस्वेर हमें कि अनिधल ahead of the इंधल में primary of colonate강 graduate research इंइमल्स हो या फिर हुमें बिइंग्स हो दोनुघ को कि जरत होती है बेटा तहा कि खीजन की जरत होती है थीक ठीक है oxygen किसमें प्रेजेंट होती है एर के अंतर प्रेजेंट होती है तो इसलिए हमें एर की रिक्वायर्मेंट है हमारी लाइफ के लिए ब्रीध इन ऑक्सीजन तो लेते हैं और क्या छोड़ते हैं चोड़ते हैं किस चीज़ के लिए ताकि वह अपना खाना बना सके और वह हमें बदले में क्या प्रोवाइड करते हैं यह प्रोसेस कैसे चलता है प्लांट तो अक्सीजन चोड़ते हैं जिसको एनिमल्स और हुमन बेंक्स यूज करते हैं और एनिमल्स और हुमन बिंग्स जो कार्बन डाइकसाइड रिलीज करते हैं उसको यूज कर लेता है प्लांट तो यह सर्कल इस तरीके से चलता रहता है इसलिए बोलते हैं जाते से ज्यादा पेड लगाओ क्योंकि हुमन बिंग्स की तो पोपॉपुलेश हर एलिमेंट की उसको बैलेंस करके चली इसलिए हमें जादे से जादा पेड लगानी चाहिए उसकी बाद नाइट्रोजन इस रिलीज वैन प्लांट्स एन अनिमल्स डाइड एंड डिके नाइट्रोजन गेस कम निकलती है जब जो कोई भी पेड या फिर कोई भी जानवर डजाता है और जल्कितस प्रेटरिकर चिमिल जाता है तो उनके अंदर से कूर से यह सी रीलीज होती है नाइट्रोजन है Kaiserрет ALL ग्रोथ नाइट्रोजन किसी से मदद करती है प्लांस को उनके ग्रोथ में उनके बढ़ने में ह्ले ने कसी साइकल का हूं और निक्टर इंधर वि जाते हैं हवा उनके अंदर भी बरी जाती है उसके बाद और क्या यूज़े हमारे विंड के हमारी एर के मॉविंग एर इस कोल्ड बिन जो अवा चलती है उसे मत्या बोल देते इसके हपसे श्कुल सकते हैं तनम उड़ा सकते हैं इनकी बशेश पर बना होता है। moments के according है move करती है okay और wind mills wind mills होते हैं वीटा पवंद चक्की पवंद चक्की को भी चलाने में हमारी wind help करती है gliders यानि जो वीटा पहड से इस तरीके का tight लेकि जो लोग भूटते है gliders बोलते है उनने भी move करने में पवंद लेख करती है air help cloud move एर की हेलम से हमारी जो clouds होते हैं बादल होते हैं वह भी move करते हैं the oxygen present in air sports burning जो हवां में oxygen होती हैं वह किसमें स्पोर्ट करती है हमारी जब भी हम कोई भी आग जलाते हैं तो उसके लिए हम किस के जरुद होती है तो यह requirement हमारी कहान से पुरी होती है एर से complete होती है, हवासे complete होती है Air help in warming and cooling things, एर की मदद से हम चीजों को ठंडा कर सकते हैं, गरम कर सकते हैं तो यह सारे क्याते हैं, importance of air थे, कल हम एर की properties के बारे में discuss करेंगे Okay, thank you